हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। कैसे हो आप सब? तो आज दिन है रविवार का और तारीख है सात नवंबर। और भाई हम हैं रेवाड़ी में। और ये देखिए इस ऑटो में बैठे हैं सभी। ये ऑटो कर रखी थी, हम गए थे आज सभी भाई, कोई बुज़ुर्ग की डेथ हो गई थी तो वहाँ गए थे। तो आते समय यहाँ सब्जी मंडी में रुक गए थे कुछ फ्रूट लेने के लिए, सभी ने लिए थे। भाई मैं लेके आई थी सिंगाड़े और मैं बोल रही थी इनको कि तुम्हारी सबकी वीडियो बना दूँ, तो भाई किसी को कोई दिक्कत नहीं है। और हम गए थे राकेश के साथ। और ये देखिए ये चौक है, इससे थोड़ा आगे चलते ही हमारे यहाँ के ऑटो खड़े रहते हैं। ये देखिए ये बस स्टॉप है हमारे यहाँ का रेवाड़ी में, यहाँ से हमें बस मिलती है भाड़ावास आने के लिए। और ये देखिए मूंगफली भी आ गई है और सिंगाड़े तो बहुत ही ज़्यादा आ रहे हैं मार्केट में। और भाई पुलिस भी बहुत ज़्यादा खड़ी है जगह जगह। तो अभी हम चल रहे हैं भाड़ावास की तरफ और जहाँ गए थे वहाँ से हम आ चुके हैं वापस। हम लगभग साढ़े आठ पौने नौ के आसपास चले गए थे और अभी टाइम हो रहा है सवा बारह साढ़े बारह का। तो भाई चलते हैं अपने घर। और ये देखिए हम पहुंच चुके हैं फाटक पे। ये है भाड़ावास फाटक। भाई खुला मिल जाए तो बल्ले बल्ले, वरना बहुत लंबा जाम हो जाता है इस पर। तो अभी इसका फ्लाईओवर का जो काम है वो चल रहा है, पुल बनेगा भाई यहाँ, तो उसके बाद ये समस्या हो जाएगी ख़त्म। और मूंगफली की रेहड़ी लग चुकी है। ये देखिए भाई किस किस का मन कर गया मूंगफली देखकर। और देखिए ये कितने आराम से सो रहा है, कोई डर नहीं है कि साधन आ जा रहे हैं। और भाई मार्केट में आज इतनी रौनक नहीं थी क्योंकि संडे है, संडे के दिन बंद रहती है। बस एक तो सब्जी मंडी खुली रहती है और ये जो छोटी मोटी दुकानें हैं मेडिकल सब्जी की और कुछ ये बस, ज़्यादा कुछ नहीं। और भाई गायों का तो बहुत बुरा हाल है, छोड़ रखी है दुनिया ने। देखिए गौ माता की क्या कदर है आज के टाइम में। ये देखिए भाई शहर से अच्छा तो भाई गांव ही है, किस तरह कचरा भरा हुआ है।
और अभी मैं पहुँच चुकी हूँ घर। घर आने के बाद मैं थोड़ी सी वीडियो बनवा रही थी योगी के पास कि बना दे भाई साड़ी में पहली बार व्लॉग में आऊँगी, तो भाई कमेंट करके बता देना कैसी लगी साड़ी। और अब मैं नहाऊँगी, तो पानी गर्म है, अभी मैं लेके आ रही हूँ अपने लिए पानी। तो नहाने के बाद मिलूँगी आप लोगों से। पहले मैं लेती हूँ नहा, भाई मोकान गए थे तो उससे आने के बाद नहाना तो ज़रूरी है, नहाना और कपड़े धोना दो काम। तो पहले नहाते हैं, उसके बाद देखेंगे। हेमू नानी के घर से आ गया है, उसको हम लेके आ गए थे। रास्ते में एक चौक था, वहाँ पे नाना ने इसको छोड़ दिया था, तो इसीलिए आए हैं।
और भाई अभी मैं आई हूँ और टाइम एक बजने में दस मिनट, और हेमू को लेके आई हूँ साथ, और लेके आई हूँ मैं सिंघाड़े, ये देखिए। और हेमू नानी के घर से क्या क्या लेके आया है और अभी क्या कर रहा है, एक मिनट दिखा देती हूँ। एक मिनट भाई, बैक कैमरे से दिखाऊंगी या ऐसे ही देख लो। ये देखिए, और हेमू खा रहा है हलवा। और नानी के घर से क्या लेके आया है ये देख लो, बैक कैमरे से दिखाती हूँ एक मिनट। ये देखिए भाई, ये सिंघाड़े तो मैं लेके आई हूँ, ये पार्ले जी बिस्कुट, एक रूह अफ़ज़ा की बोतल, एक सॉस है ये टमाटो, और भाई ये है क्या बोलते हैं पतीसा, सोन पपड़ी क्या बोलते हैं वो है ये भाई, सोन पपड़ी है, पतीसा नहीं है ये। ये देखिए दो डब्बे हैं। और अब मैं पीऊँगी चाय, आप लोगों से मिलेंगे थोड़ी देर में। और आज मैं चली गई थी किसी के साथ, और ये कपड़े मैं धो के गई थी सुबह में, और सारा काम हो चुका है।
और भाई दोपहर के बाद अब मिल रही हूँ शाम के टाइम में, लगभग पाँच का टाइम है भाई, पाँच सात मिनट ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो मैं निकाल रही हूँ दूध। आज हो गई थोड़ी सी लेट भाई, देखिए कभी कोई कभी कोई आ जावे घर ने तो भाई बैठना पड़ा है। तो निकाल लेते हैं पहले दूध और उसके बाद मिलेंगे। तो भाई दूध निकालने के बाद अब सीधा मिल रही हूँ खाने पर। तो भाई मैं बना रही हूँ रोटी, रोटी बनाऊंगी थोड़ी सी अभी, उसके बाद अपने लिए बनाऊंगी बाद में, क्योंकि भाई मुझे जाना है एलवी में, लाइव जाऊंगी मैं, छः बजे आती हूँ भाई, डेली छः से सात का टाइम है मेरा। और भाई देखूंगी दिन में भी आने की सोच रही हूँ, क्योंकि थोड़ा सा दिन में भी आ जाएं एक डेढ़ घंटा तो। और टाइम देखिए छः बजने में पाँच मिनट, भाई फटाफट से दो रोटी बना के हाथ धो के लाइव में आऊँगी। तो भाई सभी आ जाओ जल्दी जल्दी से। और मौसम देखिए छः भी नहीं बजे, पाँच मिनट कम है, लेकिन कैसा हो गया है। और दो दिन से तो दो तीन दिन से मौसम बिल्कुल चेंज हो गया है, पूरे दिन बादल रहते हैं। और ये देखिए पालक, पता नहीं ये क्या कीड़ा सा लग रहा है, नीचे नीचे धरती को खोद रहा है।
तो भाई रोटी बनाने के बाद लाइव में मिलेंगे आप सबसे। भाई रिक्वेस्ट है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा लाइव में आए, भाई सपोर्ट कर दो, डब्ल्यू टी हमारा भी बढ़वा दो और भाई सब करके अन किसी का मत करो। चलो तो करते हैं इस व्लॉग का यही एंड। कल फिर मिलेंगे एक अच्छे से व्लॉग के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।